नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबीक हमारी YouTube चैनल में दोस्तों क्या आप भी Google Photos का यूज़ करते हैं और यदि आप Google Photos का यूज़ करते हैं और अपनी सारी फोटो आप Google Photos पे अपलोड कर देते हैं और यदि आप उस अफलोड की हुए फोटो में से आप कुछ फोटो को डिलेट कर देते हैं तो कैसे आप उसे रिकवर कर पाएंगे कैसे आप उसे दूबारा रियस्टोर कर पाएंगे दोस्तों आज किसा वडियों आपको यही बताँगा कि Google फोटो से अगर आपका फोटो डिलेट हो जाता है तो कैसे आप उसे recover करेंगे दोस्तों इसको जानने के लिए open करते हैं अपने photos एप को और यहां पर हमारी photo होती है तो यहां से अगर आपका photo delete हो जाता है तो आप इसे बड़े असानी से recover कर सकते हैं तो for example के लिए यहां पर मैं कुछ photos के यहां से मैं delete कर दे रहा हूं यहां पर मैं तीन photos को select किया हूं और इसे delete करने के लिए यहां पर हम click कर रहा हूं इस delete पर और इसके बाद हम click करें move to bin तो दोस्तों यहां से हमारी photo permanently delete नहीं होती है यह photo एक bin नाम की file में जाके save हो जाती है तो चलते हैं उस bin नाम की file में उस bin नाम की file में जाने के लिए यहां से हम click करते हैं library पे और library पे click कर देने के बाद यहां पे वह bin नाम की file होती है यहां पे यहां पे आपको click करना हो होगा तो जैसे कि अब देख रहें कि अब यह मेरा तीनों फोटो पड़ा हुआ है यहां पर लिखा हुआ है आइटा में पर्मानेंटली डिलेट आफ्टर साथ दें मतलब कि साथ दिन के अंदर अंदर में यहां से आप इस फोटो को रिकवर नहीं करते हैं तो यहां से यह फ फोटो आपकी पर्मानेंटली डिलेट हो जाएगी लेकिन हमें इस फोटो को रियस्टोर करना है तो यहां पर हम क्लिक करेंगे रियस्टोर और इसके बाद आपको फिर से यहां पर क्लिक करना होगा रियस्टोर पे जैसे कि देखला रहे हैं कि हमारा तीन फोटो यहां से र रिकवर हो चुका है तो दोस्तों इस तरह से अगर आपका भी कोई गूगल का फोटो डिलेट हो जाए तो आप उसे बड़े आसानी से साथ दिन के अंदर अंदर तक रिकवर कर सकते हैं उम्हीद करते हैं छोटी से वीडियो आपके काम क्यों कि आपके हेलफूल होगी दोस्त झाल